मोरों वाला स्कूल। तान्या कंधे पर बस्ता टांगे हुए मम्मी के साथ स्कूल पहुँची तो देखा कि एक दो नहीं, पूरे चार मोर एक पेड़ के नीचे खड़े हैं। बच्चे दूर से उन्हें देख रहे थे और प्रसन्न हो रहे थे। आरती मैडम ने बच्चों को देखा तो पास आकर कहा, अरे, यहाँ क्या हो रहा है? चलो सब अपनी अपनी कक्षा में। आरती मैडम की बात पूरी होने से पहले ही सारे बच्चे एक साथ चीखे, मैडम, वो देखिए मोर! एक साथ चार चार मोरों को देखकर आरती मैडम को भी बड़ा अचरज हुआ। तब तक स्कूल के चपरासी राधेलाल ने पास ही थोड़े दाने लाकर बिखेर दिए थे। मोरों को शायद भूख लगी थी। वे झट से वहाँ आ गए और मज़े से खाने लगे। अच्छा, अब चलो अपनी अपनी कक्षा में। इतनी भीड़ देखकर मोर कहीं भाग न जाए, आरती मैडम बोली।
हाँ हाँ चलो।
बच्चों ने एक दूसरे से कहा, पर कक्षा में जाते हुए भी वे मुड़ मुड़कर मोरों को ही देख रहे थे। और सचमुच जो बच्चों ने सोचा था वही हुआ। मोर जो उस दिन आए थे रोज आने लगे। ऐसा सिलसिला लगभग पंद्रह बीस दिनों तक चलता रहा था। यह इतनी निराली घटना थी कि इसे देखते ही देखते पूरे स्कूल का माहौल बदल गया। बच्चे इतने उत्साहित थे मानो उन्हें दुनिया का सबसे बड़ा खजाना मिल गया हो। आनंद सर बच्चों से बहुत प्यार करते थे। वे स्कूल के प्रधानाचार्य थे। जब बच्चे इतने प्रसन्न थे तो वे भला कैसे प्रसन्न न होते। उन्होंने राधेलाल को आदेश दिया, देखो, प्रतिदिन मोरों के लिए दाने डाल दिया करो और ध्यान रखना कोई उन्हें नुकसान न पहुंचाए। इधर बच्चों के उत्साह का भी ठिकाना न था। यह तो कुछ ऐसा हो गया था जिसकी उन्होंने सपने में भी कल्पना नहीं की थी। बच्चे घर से दाने लेकर राधेलाल को दे देते। राधेलाल मोरों के आगे उन्हें डालते तो वे खुशी से किलकारी भरने लगते। एक दिन आनंद सर ने प्रार्थना सभा में कहा, जैसे तुम सारे के सारे बच्चों को हमारा स्कूल अच्छा लगता है, वैसे ही मोरों को भी यह स्कूल पसंद है। लगता है मोर घूमते घूमते निकल आए होंगे और उन्होंने हमारे स्कूल को इसलिए चुना क्योंकि उन्हें यहाँ के बच्चे अच्छे लगे। अब कोई ऐसा काम ना करो जिससे उन्हें दुख हो। तो बताओ कि कोई बच्चा उन्हें तंग तो नहीं करेगा ना?
नहीं सर।
बच्चों की आवाज़ एक साथ गूंजी।
स्कूल के हर बच्चे के दिल में मोरों के लिए प्यार उमड़ पड़ा था। शायद मोरों को भी अच्छा लगा तो उनके साथ-साथ कुछ और मोर भी आने लगे। काफी देर तक वे स्कूल में हरे भरे पेड़ों के बीच घूमते, फिर उड़कर कहीं चले जाते। आनंद सर ने उनके लिए खेल के मैदान में एक और मिट्टी का एक टीला बनवा दिया था। वहां हरी भरी घास और खूब सारे पौधे भी लगवा दिए। मोर वहां आकर बैठ जाते। स्कूल में सभी बच्चे मोरों से बहुत प्यार करते थे, पर एक बार अनहोनी हो गई। एक शरारती बच्चे ने एक मोर को गुलेल मारी। मोर के पैर में इतने जोर से पत्थर लगा कि वह उसी समय जमीन पर बैठ गया। देर तक हवा में मोरों की दर्द भरी आवाज गूंजती रही। आनंद सर भागते हुए आए और उन्होंने घायल मोर को गोद में उठा लिया। बच्चे भी वहां इकट्ठे हो गए। पता चला कि मोर को गुलेल मारकर घायल करने की शरारत सुनील ने की है। अगले दिन प्रार्थना सभा में आनंद सर ने सुनील को अपने पास बुलाया और कहा, देखो सुनील, मोर को बहुत चोट आई है। उसे अभी ठीक होने में हफ्ता भर लगेगा। इस बीच उसकी देखभाल का जिम्मा तुम्हारा होगा। सुनील की आंखों में आंसू थे। उसे लगा यहाँ जितने भी छात्र हैं सबकी आंखों में उसके लिए गुस्सा है। वह नजरें झुकाए रहा। घायल मोर के चारों ओर बाकी मोर हर पल दुखी मन से घेरा बनाकर खड़े रहते। सुनील घर से मोरों के लिए दाने लेकर आता, उन्हें प्यार से खिलाने की कोशिश करता, पर मोर उसकी ओर देखते भी नहीं थे। वह घायल मोर के जख्म पर दवा लगाता, उसे बीच-बीच में थोड़ा पानी पिलाता। कुछ दिन बाद घायल मोर उड़ने लायक हुआ तो उसके साथ-साथ सभी मोर उड़ गए। इसके बाद चार दिनों तक वे मोर नहीं लौटे। स्कूल में जैसे सन्नाटा सा छा गया। सबका यही कहना था कि मोर नाराज होकर चले गए हैं और अब वे कभी नहीं लौटेंगे। पांचवें दिन मोर फिर दिखाई दिए। इनमें वह मोर भी था जिसके पैर में गुलेल का पत्थर लगा था। वह अब ठीक था और दूसरे मोरों के साथ पेड़ों के झुरमुट में घूम रहा था। अब सबसे ज्यादा सुनील ही मोरों के आसपास दिखाई देता, जैसे मन ही मन उनसे क्षमा मांग रहा हो। उसके बाद तो सुनील रोज उनके लिए दाने लेकर आने लगा। फिर एक दिन ऐसा भी आया जब मोरों ने सुनील के हाथों से दाने लेकर खाना शुरू कर दिया।
सुनील इतना प्रसन्न था कि उसका मन हो रहा था वह भी मोरों की भांति नाचे। सुनील को जब भी समय मिलता, वह मोरों के पास जाकर खड़ा हो जाता। मोर केऊं केऊं कहकर उसका स्वागत करते तो वह प्यार से उन्हें पुचकार देता। सब लोग कहने लगे कि सुनील तो बहुत बदल गया है। एक दिन स्वयं आनंद सर ने देखा। उन्होंने पास आकर उसकी पीठ थपथपाई। अगले वर्ष जब स्कूल में नए सत्र के लिए बच्चों को प्रवेश देना था, तब आनंद सर ने अखबारों में स्कूल का विज्ञापन निकलवाया। नन्हे बच्चों के लिए मोरों वाला स्कूल। यह नाम सुनने में कुछ अजीब लग सकता है, पर सच में हमारा स्कूल ऐसा ही है, मोरों वाला स्कूल। जो बच्चे पशु पक्षियों से प्यार करते हैं और जिन्हें पेड़ पौधों और प्रकृति की हरियाली से प्यार है, हमारा स्कूल उन्हीं के लिए है। हमें आपका इंतजार है। इस पर बहुत से बच्चों के मम्मी पापा विज्ञापन देखकर स्कूल में उनका नाम लिखवाने के लिए आए। दूसरे स्कूलों के बच्चे और अध्यापक भी उत्सुकता से भरकर देखने आते थे कि भला कैसा है ये स्कूल। फिर बारिश के मौसम में स्कूल में मोर सप्ताह मनाया गया। उसमें नृत्य और गायन की प्रतियोगिताएं आयोजित की गई थीं। शहर के अन्य स्कूलों के बच्चों ने भी इसमें भाग लिया था। मोरों को देखकर हर किसी का मन नाच रहा था। तब से कई वर्ष बीत गए। मोर अब भी इस स्कूल में वैसे ही घूम घूम कर और झूम झूम कर नाचते हैं। पेड़ों की झुरमुट के बीच उन्होंने अपना डेरा बना लिया है। दिल खुश होने पर वे मस्ती से भर कर नाचते हैं। बारिशों में तो हर रोज ही मोरों का नाच स्कूल के बच्चों को रोमांचित कर देता है।